अयोध्या को सजाने और संवारने में सरकार जुट गई है। त्रेता युग की तरह अयोध्या को सजाया जा रहा है। जी हां, 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन होने जा रहा है, जहां रामलला 22 जनवरी को अपने सिंहासन पर विराजमान हो जाएंगे। बता दें कि Ram Janmabhoomi Path और Dharampath दोनों पर प्रवेश द्वार बनाए जा रहे हैं, जहां पर सात घोड़ों पर सवार फाइबर से बने सूर्य देव को शहर के Dharampath पर स्थापित किया जाएगा। इतना ही नहीं, यहां भगवान सूर्य स्वयं अयोध्या आने वाले श्रद्धालुओं का स्वागत करेंगे। चलिए आपको सुनाते हैं अयोध्या के एक कलाकार की जुबानी कि कैसी चल रही हैं अयोध्या में तैयारियां।
हरियाणा से यह चावल आया हुआ है, जो राम भक्त और पूज्य संत देश भर से आएंगे प्राण प्रतिष्ठा में भी और इसके बाद भी भक्तजन आते रहेंगे। 15 मार्च तक ये भोजनालय चलता रहेगा और उसी की व्यवस्था के निमित्त हरियाणा से 400 कुंतल यह चावल आया है।
ये भंडारा कब से चालू होगा, कब, कब तक चलेगा लगभग?
छोटे मोटे भंडारे तो प्रारंभ हो गए हैं, लेकिन व्यापक स्तर पर बड़े भोजनालय, क्योंकि हजारों हजार की संख्या में कार्यकर्ता यहाँ व्यवस्था में आएंगे, पूज्य संतों की सेवा में आएंगे और अन्यान्य जो व्यवस्थाएं हैं, जो आवासीय व्यवस्था है, जो पूज्य संतों की सेवा की व्यवस्था है, जो आवागमन के लिए व्यवस्था बनाई जाएगी वो व्यवस्था है, अन्यान्य सभी व्यवस्थाओं के लिए जो कार्यकर्ता आ रहे हैं उनके लिए भोजनालय प्रारंभ हो गया है। और बड़े स्तर पे जो भोजनालय प्रारंभ होगा 25 दिसंबर से यह भोजनालय प्रारंभ होगा।
यही कारण है कि राम भक्तों के भोजन के लिए बड़ी संख्या में देश भर के विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता और राम भक्त दान कर रहे हैं।
भंडारा के लिए आए हैं, चावल है, हरियाणा करनाल से लेकर आए हैं सर, अयोध्या मंदिर में लेकर आए हैं। जो भगत हैं अपने, उनके खवाने का काम आएगा भंडारे में। 40 टन गाड़ी में बैठे चावल है।
कौन सा चावल है ये?
ये चावल अच्छा वाला चावल है सर।
कितने, कितने वजन में है ये?
ये 40 टन वेट है।
जी जी जी। कहाँ से लेकर के आए हो आप? कैसा, कैसा रहा आपका ये सफ़र?
बहुत अच्छा रहा, कोई दिक्कत नहीं।
तो देखा आपने कि उन्होंने कहा कि भगवान राम की नगरी को त्रेता युग के अयोध्या की तरह सजाने के लिए सात घोड़ों पर सवार फाइबर से बने सूर्यदेव के साथ साथ त्रेता युगीन कलाकृतियां और स्तंभ लगाए जा रहे हैं, जिसके बाद जैसे ही भक्त अयोध्या रामलला के दर्शन के लिए पहुंचेंगे तो उन्हें त्रेता युग का पूरा एहसास होगा। बता दें कि हर कोई 22 जनवरी को होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के आयोजन के लिए बेहद उत्सुक है और ये नजरें टिकाए हुए है कि कब रामलला विराजमान होंगे और पूरे देश में जय श्री राम के नारे गूंजायमान होंगे।